अस्सलाम फ्रेंड, मैं farzana memon आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ chicken lacha pakora की रेसिपी। पकोड़े तो आपने बहुत तरीके खाए होंगे और पकोड़े अगर खा खा के थक गए हैं तो बना लीजिए चिकन लच्छा पकोड़े, क्योंकि ऊपर से है आलू की क्रंची और अंदर से है चिकन का बाइट। तो ये बनता भी बहुत ही मुनफरिद तरीके से, बहुत ही आसानी के साथ, और खाने में तो ये बहुत ही मज़ेदार है। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ कि इसे बनाने के लिए किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने ले लिया आधा पाव चिकन। आधा पाव चिकन के मैंने कर लिए छोटी छोटी बोटियाँ, बोनलेस लिया था और छोटी छोटी बोटियाँ कर ली। इसे धोकर मैंने खुश्क कर लिया। यहाँ पर मैंने ले लिए कुछ मसाले, हल्दी है, पिसी हुई लाल मिर्च है, काली मिर्च है, ज़ीरा है कुटा हुआ, धनिया है कुटा हुआ, भुना हुआ और कुटा हुआ। ये दो चीज़ें आपको इस तरीके से लेनी है। यहाँ पर मैंने ले लिया चने का आटा और मैंने ले लिया कॉर्नफ्लावर। आपको बता दूं, देखें इस तरीके से हमें चम्मच भरनी है, बहुत ज़्यादा नहीं भरनी है। अब यहाँ पर मैं इसे दो चम्मच चने का आटा इस चिकन के अंदर शामिल कर दूंगी और यहाँ पर शामिल कर दूंगी एक चम्मच भरकर कॉर्नफ्लावर और इसमें हम डाल देंगे ये हमारे सारे खुश्क मसाले। तो मसाले में मैं आपको फिर एक बार बता दूं कि धनिया और जो ज़ीरा है उसे आपको भून कर कूट कर फिर डालना है। बस यहाँ पर हम सारे मसाले इसमें डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सक रहे हैं कि मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर रही हूँ। इसकी हर बोटी पर मसाला हमारा लग गया है। अब यहाँ पर मैंने ले लिए दो अदद नींबू। नींबू का मैं अच्छी तरीके से रस निकाल लूँगी और ये एहतियात करूँगी कि इसके अंदर बीज ना जाए। अगर आप लोग खटाई कम पसंद करते हैं तो आप लोग एक नींबू ले लीजिए, लेकिन मैंने यहाँ पर दो नींबू लिए। और नींबू का देखें इतना रस है कि ये इसके अंदर ही मसाला मिक्स हो जाएगा, हमें कोई पानी डालने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। अगर आपके नींबू में रस कम निकलता है तो आप इसमें चंद कतरे जो है पानी डाल सकते हैं। बस इसे हम साइड पर रख देंगे। यहाँ पर मैंने ले लिया आधा किलो आलू और इसे मैं छील लूँगी। और आपको ये तरीका बता देती हूँ कि देखिए आलू को जो है ना आपको कद्दूकश करना है तो इसे खड़ा रख के करना है ताकि इसके जो लच्छे हैं ना वो बड़े-बड़े लंबे लंबे निकलेंगे। अगर आप इसे लिटा के करेंगे तो इसके लच्छे जो है ना छोटे-छोटे निकलेंगे, बड़े लंबे लच्छे नहीं निकलेंगे। देखिए निकल रहे हैं ना, तो हमने इसे खड़ा आलू रखना है। देखा आलू को मैंने किस तरीके से रखा है, खड़ा रखा है ना। लिटा देंगे तो इसके जो वो है ना छोटे हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देखें कितना अच्छा कद्दूकश हमारा आलू जो है कद्दूकश हो चुका है।
तो यहाँ पर मैं तीनों आलू को कद्दूकश कर लेती हूँ और अच्छी तरीके से इसे हमें धो लेना है। धोने के बाद इसे निचोड़ के खुश्क कर देना है। देखें इसमें कोई पानी नहीं है, बिल्कुल मैंने इसे खुश्क कर दिया है बस। तो इसी तरीके से आपको भी इस लच्छेदार पकौड़े के लिए आलू को तैयार करना है। यहाँ पर मैंने दो चम्मच इसमें डाला है चने का आटा और एक चम्मच मैंने यहाँ पर डाल दिया कॉर्नफ्लावर। यहाँ पर हम थोड़े से मसाले भी डाल देंगे क्योंकि सादे सादे आलू खाने में मज़ा नहीं आएगा। यहाँ पर मैंने कटर मिर्च डाली है, नमक डाला है। बस इन चीज़ों को डालने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि आलूओं पे भी थोड़ा मसाला लग जाए, तो खाते वक्त जो है ना मज़ेदार चटपटे लच्छेदार पकोड़े खाने में बहुत मज़ा आएगा आपको। तो आप देखें यहाँ पर हमने थोड़े से आलू हाथ के अंदर लच्छा उठा लिया है और ये चिकन जो हमने मसाला लगा कर रखा था ना उसकी एक बोटी उठाएंगे, ये एक बोटी उठाएंगे, बीच में रखेंगे और बस स्लो स्लो हाथ से आपको इसे बिल्कुल दबाना नहीं है, पुश नहीं करना है, ताकि आपके जो लच्छे हैं ना फ्राई करते वक्त वो अलग अलग नज़र आएंगे, खिले खिले। तो आप बिल्कुल भी नहीं दबाएंगे, बस इसी तरीके से इसे आप सारे आलू को तैयार कर लेंगे। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को ऑल पे जाके सेट कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम रेसिपीज आपको बआसानी देखने को मिल सकें। चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई पैसे नहीं लगते, हुकूमत ने कोई टैक्स नहीं रखा है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। देखें यहाँ पर जो है मैं तमाम पकौड़ों को इसी तरीके से तैयार करूंगी। बस यहाँ पर आपने बीच के अंदर थोड़ा सा लच्छा ले लेना है हाथ में, इसमें एक बोटी रखनी है, ऊपर से आपको फिर ये लच्छा रख देना है। और एक बात आपको ये भी बता दूं कि देखो आलू को आपको अच्छी तरीके से जिस वक्त आप धोएंगे ना तो इसको अच्छी तरीके से खुश्क कर लेना है, पानी नहीं छोड़ना है इसमें, नहीं तो आपके आलू जो है ना फ्राई करते वक्त ये बोटी जो है ना ये अलग हो जाएगी और आलू जो है वो फ्राई पैन में अलग हो जाएंगे। तो आप लोगों की ये रेसिपी सही बनाने के लिए आपको आलू को खुश्क करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो है मैंने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। आप देख सकते हैं कि इस तरीके से बबल फूल रहे हैं, तो इसका मकसद है हमारा तेल जो है ना बहुत तेज से गर्म हुआ हुआ है। लेकिन यहाँ पर आपको चूल्हे को जो है ना मीडियम कर देना है, क्योंकि हमारा चिकन अंदर कच्चा है। आलू तो ऊपर से फौरन गोल्डन हो जाएंगे लेकिन चिकन अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो आप यहाँ पर मीडियम आंच करेंगे ना तो हमारा चिकन भी अंदर से गल जाएगा। तो ये देखें कितना अच्छे गोल्डन गोल्डन पकोड़े लग रहे हैं ना, क्या बात है इन लच्छेदार पकौड़ों की। पकोड़े तो हमने बहुत से खाए मगर ये चिकनदार चिकन लच्छेदार पकोड़े नहीं खाए होंगे शायद। तो अगर आप लोगों को ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आपका कमेंट और लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, तो आप लोग कमेंट और लाइक करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। अब मैं आप लोग को एक pakora तोड़ कर दिखा देती हूँ। वाह, देखें क्या क्रंची क्रंची आलू और अंदर से चिकन की बाइट।
क्या मज़ेदार लगेंगे ये। आज ही बना लीजिएगा इफ्तार के अंदर ये पकोड़े, बहुत ही मज़ा आएगा इस चटनी के साथ। और इस चटनी की जो इस चटनी की रेसिपी मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं और इस चटनी को बनाकर इन पकौड़ों के साथ एंजॉय करें। इस रमज़ान में मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा।